हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। BHEL के शेयर की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। एंड BHEL की अगर अपन बात करें तो बेसिकली शेयर अभी थोड़ा आप कह सकते हैं सुस्त रहता हुआ देखने को मिल रहा है। कंसोलिडेशन हो रही है स्टॉक में, गिरावट हो रही है, फिर तेज़ी हो रही है, तो ऐसा मोमेंटम बन रहा है। बट बेसिकली शॉर्ट्स डेवलप हो रहे हैं, तो शॉर्ट कवरिंग कब बनती हुई देखने को मिलेगी, बड़ी तेज़ी अब कब होती हुई देखने को मिलेगी, फ्यूचर के क्या टारगेट्स हो सकते हैं, ट्वेंटी फोर्थ जून के लेवल्स पर हम बात करेंगे। और वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए अपने एडवाइजर की सलाह लेकर ही खरीदारी बिकवाली करें। शुरुआत करें यहाँ पर BHEL के पाँच दिनों के चार्ट्स के साथ। तो पिछला पूरा हफ्ता अगर आप देखेंगे तो स्टॉक तेज़ी किया, स्टार्टिंग में मंडे में स्पाइक्स बने, लेकिन फिर धीरे धीरे करके स्टॉक ने गिरावट किया। 295 का अभी आप कह सकते हैं लेवल पर एक काउंटर ट्रेड कर रहा है, तो गिरावट डेफिनेटली हुई 310 से 15 रुपए के आसपास की। एंड यहाँ पर BHEL शेयर फोकस में भी था, अभी चार दिन पहले यहाँ पर आर्टिकल आया था रिफर्म रेटिंग ऑन सीपीज, तो रेटिंग वापस से केयर रेटिंग रीअफर्म हुई है, पुरानी रेटिंग दी गई है। एंड यहाँ पर अगर मार्केट की बात करेंगे तो बेसिकली मार्केट ने भी हायर लेवल से गिरावट करी है। अभी लास्ट दो तीन दिनों से मिड कैप निफ्टी में गिरावट आ रही है, एक दिन गिरावट एक दिन तेजी। तो अभी ऐसा मार्केट चल रहा है जहाँ पर अभी अगर आप देखेंगे तो ना दाएं देखें ना दाएं बाएं देखें, पूरे मोमेंटम यहाँ पर बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। बाकी यहाँ पर अगर वॉल्यूम की बात करें तो 22 मिलियंस की वॉल्यूम BHEL के शेयर में आई है, टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ की क्लोजिंग BHEL के शेयर में आती हुई देखने को मिली। एंड ओवरऑल स्टॉक अभी आप देखेंगे तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ के नीचे ट्रेड कर रहा है। और मैंने यही कहा था जब तक तीन सौ सात रुपये के ऊपर है तब तक तेज़ी है, लेकिन जब तीन सौ सात रुपये या फिर तीन सौ रुपये के नीचे आएगा तो गिरावट बन सकती है। तो अभी मैं यही कहूँगा खरीदारी अगर आप करना चाहते भी हैं तो तीन सौ सात रुपये के लेवल का वेट करें, जो कि यहाँ से तेरह रुपये आई थिंक है, जो कि डेफिनेटली यहाँ पर आता हुआ देखने को मिल सकता है अपने को। एंड अगर टू नाइन, अगर थ्री जीरो सेवन के ऊपर ये शेयर चल जाएगा तो आई थिंक सो एक बड़ी तेज़ी बनेगी और वो तेज़ी स्टॉक को थ्री ट्वेंटी फाइव से थ्री थर्टी तक लेकर जा सकती है। तो थ्री थ्री जीरो सेवन के लेवल्स के ऊपर ही बाइंग की रिकमेंडेशन होगी इस, अ, स्टॉक के अंदर। बाकी यहाँ पर स्टॉक अभी एट पॉइंट फाइव परसेंट नीचे रेट कर रहा है अपने हाइस से, एंड लॉन्ग अनवाइंडिंग बनती हुई देखने को मिली। तो ये देखिए आप, स्टॉक में अगर आप तेज़ी होती है तो लॉन्ग बिल्डअप होता है, गिरावट होती है तो शॉर्ट बिल्डअप होता है, एंड लॉन्ग अनवाइंडिंग होती है। लॉन्ग अनवाइंडिंग मतलब कि लोग अपने लॉन्ग जो है वो काटते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो ये डेफिनेटली है कि लोग अपनी पोजीशंस कट करते हुए देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते यहाँ पर गिरावट हो रही है। बाकी यहाँ पर सेंटिमेंट्स पॉजिटिव है स्टॉक के अंदर। रेजिस्टेंस की बात करें इंट्राडे बेसिस पर तो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का रेजिस्टेंस है, अगर क्लियर होता है तो पहला टारगेट तीन सौ तीन का, दूसरा टारगेट तीन सौ सात का है। तो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ के ऊपर बाय करके चले BHEL के शेयर को थ्री जीरो सेवन तक के टारगेट्स मंडे के सेशन में, यानी कल के सेशन में अपने को BHEL के शेयर बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दिस वीडियो।